अपराद की दुनिया में दखल बढ़ा कर राजनीती के गलियारे तक पहुँचे माफिया मुक्तार अंसारी की मृत्यू के साथ आतंक के एक अध्याय कभी अंत हो गया। मुक्तार अंसारी का लंबा आपरादी के तिहास रहा है। पिछले 18 साल से वो लगातार जेल में बंद था। इस दौरान मुक्तार अंसारी उत्तर प्रदेश के कई जेलों में बंद रहा था। पंजाब की जेल में भी उसमें सबसे लंबा समय काटा था। 18 साल तक जेल में बंद रहने के दोरान मुक्तार अंसारी का कुछ समय जहासी के जिला कारागार में भी काता था। साल 2007 में लगभग 11 दिनों के लिए जेल में रहने आया था। बात साल 2007 की है जब 29 अपरेल 2007 से लेके 9 मई 2007 तक वो यहां बंद रहा था, यहां निरुद रहा था। और इसके बाद यहां से गाजिपुर में एक केस की पेशी में चला गया और फिर यहां कभी लोट के नहीं आया। उन्हें 11 दिनों में मुखतार अंसारी इसी जेल में रहा, यही पर उसने अपना समय काटा और जहांसी के जेल के रिकॉर्ड में भी माफिया मुखतार अंसारी का नाम दर्ज है। जहांसी जिला जेल के अधीक शक विनोद कुमार ने बताया कि बंदी मुखतार अंसारी 29 अप्रेल 2007 से लेकर 9 मई 2007 तक जहांसी जेल में बन रहा। यहां से उसे गाजीपूर ले जाया गया था। गौर तलब है कि मुखतार अंसारी कई अलग-अलग मामलों में आरोपी था। यह 29 अप्रेल 2007 से नो 5 अप्रेल 2007 तक रहा। लगवग 11 वारती। सुना कि कैसे माफ्य मुखतार अंसारी कुल 11 दिनों के लिए इस जेल ने बंद रहा था। यहीं पे रहा अपने सजा का कुछ समय काटा और इसके बाद यहां से गाजीपूर चला गया। लोकाटिन के लिए जहासी से शाश्वत सिंग के रिपो।